नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का CRIC Informer में। तो ipl Playing 11 के कंपैरिजन वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं Sunrisers Hyderabad versus Delhi Capitals के बीच जो मुकाबला होने वाला है ipl 2023 का ये चौंतीसवां मुकाबला है। हम लोग देखेंगे Pitch Report, फिर उसके बाद तुरंत ही हम लोग आएंगे ipl के इन दोनों टीमों के Playing 11 के कंपैरिजन पर। मतलब हम लोग ओपनर टू ओपनर कंपैरिजन किया जाएगा, middle order to middle order, फिर उसके बाद finisher to finisher, pace department to pace department, spinner to spinner, मतलब हर विभाग को हर विभाग से दोनों टीमों के कंपैरिजन किया जाएगा और देखा जाएगा ऑन the paper कौन सी टीम मजबूत है और कल किसके जीतने के चांसेस है, ये भी प्रेडिक्शन दिया जाएगा। तो अंत तक आप इस वीडियो में बने रहिएगा। और खास बात ये कि अगर आपको ये वीडियो पसंद आती हो तो यहां पे लाइक करना और चैनल को फॉलो करना या सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, चाहे आप फेसबुक पे देख रहे हो ये वीडियो, चाहे आप यूट्यूब पे देख रहे हो। तो सभी फेसबुक यूजर कमेंट करके भी बताइएगा और यूट्यूब यूजर यूट्यूब यूजर कि कौन कल कौन सा टीम यहां पे विजेता हो सकती है। आप भी अपने प्रेडिक्शन हमें कमेंट सेक्शन में जरूर कमेंट करके बताइएगा। तो आइए देख लेते हैं इस मैच के Pitch Report पर बात करें तो ये मुकाबला राजीव गांधी इंटरनेशनल स्टेडियम हैदराबाद में खेला जाएगा। ये जैसे सीएसके का चेपॉक स्टेडियम उनका गढ़ माना जाता है, वैसे ही ये गढ़ माना जाता है हैदराबाद स्टेडियम हैदराबाद टीम के लिए। यहां पे ये मुकाबले जीतते आए हैं। अगर हम बात करें इस संस्करण की तो यहां पे हाई स्कोरिंग इनकाउंटर अभी तक देखने को मिले हैं, लेकिन आप आश्चर्य मत मानिएगा, मत करिएगा कि अगर यहां पे मुकाबला पेसरों के मुफीद हो गया, मतलब पिच पेसरों के मुफीद हो गई, क्योंकि यहां पे जो Sunrisers Hyderabad का स्ट्रेंथ है वो पेस डिपार्टमेंट है और यहां पे पेसरों के अनुकूल पिचें बनाई जाती हैं। लेकिन अभी तक के ipl में जितने मुकाबले खेले गए हैं वो लगभग हाई स्कोरिंग रहे हैं, तो आप मानिएगा कि बैटरों के लिए एडवांटेज रहेगा। प्लस शुरुआती ओवर में यहां पे बॉल स्विंग कर सकती है, ट्रेंट बोल्ट ने ये करके दिखाया है पहले ही मैच में, तो पेसर्स भी यहां पे अच्छा खासा रोल अदा करेंगे। अगर हम बात करें यहां पे होने वाले मुकाबलों की इस संस्करण के, तो राजस्थान रॉयल्स ने 203 बनाया था, हैदराबाद वहां पे 131 पे ही समट, सिमट गई थी, लेकिन पीबीकेएस भी 143 रन बनाई थी, जिसको हैदराबाद ने 8 विकेट से रहते चेंज कर लिया था। एमआई ने एक सौ बानवे, तो हैदराबाद मात्र 178। तो आप समझ सकते हो कि हर एक मुकाबला हाई स्कोरिंग इनकाउंटर रहा हुआ है। तो यहां पे अभी तक बल्लेबाजों का ही बोलबाला रहा, लेकिन गेंदबाज खासकर पेस डिपार्टमेंट भी यहां पे अपना बखूबी रोल देंगे और उनके लिए भी सपोर्ट यहां मौजूद रहता है। अब हम बात कर लेते हैं अपने सबसे मेन पार्ट पे, वो है Playing 11 का कंपैरिजन दोनों टीमों का, मतलब हैदराबाद वर्सेस दिल्ली का Playing 11 का कंपैरिजन देखेंगे। ऑन the paper ये भी देखा जाएगा कौन सी टीम मजबूत है और एट लास्ट समझा जाएगा कि किसके कल जीतने के चांसेस ज्यादा हैं। तो सबसे पहले Playing 11 पे नजर डाल लेते हैं। तो यहां पे एकदम सीधा और स्ट्रेट फॉरवर्ड फंडा है कि ये इनका Playing 11 होने वाला है। उमरान मलिक या टी नटराजन में से कोई एक खेलता हुआ दिखेगा और वहीं अभिषेक शर्मा को ये मिडिल ऑर्डर में as an impact player use कर सकते हैं। वहीं अगर हम इनका Playing 11 देखें, यहां पे Aman Khan as an impact player आ सकते हैं। एक चेंज और हो सकता है क्योंकि पृथ्वी शाह काफी खराब दौर से गुजर सक, गुजर रहे हैं। यहां पे Priyam Garg as a replacement announce हो, हो चुके हैं कमलेश नागरकोटी के, तो यहां पे वो खेलते हुए दिख सकते हैं, लेकिन चांसेस काफी कम है। हम लोग मानकर चल रहे हैं पृथ्वी शाह ही खेलेंगे, उन्हीं को अभी एक दो मैच एक्सटेंडेड रन मिलेगा, उसके बाद इनका रिप्लेसमेंट के तौर पर खेल सकते हैं प्रियम गर्ग। तो अभी ये मानकर चलते हैं कि यहां पर खेलते हुए दिखेंगे पृथ्वी शाह ही। अब आते हैं दोनों टीमों के Playing 11 के कंपैरिजन पे। तो सबसे पहला डिपार्टमेंट होता है ओपनर डिपार्टमेंट। तो देख लेते हैं ओपनिंग कॉम्बिनेशन क्या क्या है दोनों टीमों का। तो यहां पे अभिषेक शर्मा और हैरी ब्रुक, मतलब पिछले मैच में जो चेंज हुआ था वो हुआ था मयंक अग्रवाल को डाउन द ऑर्डर भेजा गया था, तो मयंक अग्रवाल नंबर तीन पे खेलते हुए दिखेंगे। मार्करम ने यह क्लियर कर दिया है कि अगर तुरंत विकेट गिरेगा तो मयंक अग्रवाल नंबर तीन पे खेलेंगे, अगर विकेट नहीं गिरा तो इनका डिमोशन होते जाएगा और जब सुटेबल पोजीशन आएगा, जब ऐसा कंडीशन आएगा कि इनकी बैटिंग आएगी तभी ये बैटिंग करते हुए दिखेंगे। मतलब मयंक अग्रवाल का डिमोशन हो चुका है हैदराबाद टीम में और ओपनर के रूप में हैरी ब्रुक और अभिषेक शर्मा खेलते हुए दिखेंगे। वहीं यहां बात कर लें तो David Warner और पृथ्वी शाह ओपनिंग कॉम्बिनेशन खेलते हुए दिख रहे हैं। तो यहां पे अगर दोनों टीमों के ओपनर का कंपैरिजन किया जाए तो अभिषेक शर्मा ने अभी तक एज ए ओपनर कोई छाप नहीं छोड़ी है और उतना प्रभावित भी करते हुए नहीं नजर आ रहे हैं। वहीं हैरी ब्रुक की बात करें तो अभी इनकंसिस्टेंट परफॉर्मेंस ही दिया हुआ है, एक मैच में सेंचुरी मारी है, उसके अलावा सारे मैच में इन इंप्रेसिव परफॉर्मेंस आया। पावर प्ले का ये बखूबी इस्तेमाल कर सकते हैं, इनके अंदर क्षमता है और खुलकर शॉट खेल सकते हैं, तो ये थोड़ा सा पॉजिटिव है जरूर, लेकिन अभी तक इनकंसिस्टेंसी इनके अंदर जो है वो थोड़ा सा हैदराबाद के लिए एक चिंता का सबब बना हुआ है। अगर हम इनके Playing 11 पर नजर डालें, ओपनिंग डिपार्टमेंट पर नजर डालें तो यहाँ पे David Warner दिखेंगे, कंसिस्टेंट परफॉर्मर जरूर रहे। इस मैच से पहले की अगर हम बात कर लें David Warner की, तो वहां पे स्ट्राइक रेट इनका इशू बन के उभरा हुआ था, लेकिन पिछले मैच में उन्होंने इसको भी सॉल्व किया और काफी ताबड़तोड़ अंदाज में खेले। तो David Warner का जो रंगत है वो बदलता हुआ नजर आ रहा है। कंसिस्टेंसी तो था ही, अब स्ट्राइक रेट में भी इन्होंने इंप्रूवमेंट लाया है और हम उम्मीद करते हैं कि इस मैच में भी David Warner परफॉर्म करके देंगे, क्योंकि यही इनके बैटिंग ऑर्डर की एक उम्मीद की किरण है जो कि टॉप ऑर्डर में परफॉर्मेंस दे रहे हैं। पृथ्वी शाह की बात करें तो काफी लचर प्रदर्शन रहा, काफी ही इन्होंने let down किया अपनी टीम को, अपने आप को, और जो परफॉर्मेंस है वो ये है कि ये दहाई का आंकड़ा भी पार करते हुए नहीं दिख रहे हैं। तो इनसे उम्मीद ही मत बानिए, जो कुछ है ओपनिंग कॉम्बिनेशन में इनके लिए David Warner है। यहां पे Harry Brook plus Abhishek Sharma है, लेकिन David Warner की जो कंसिस्टेंसी और पिछले मैच में जो इन्होंने स्ट्राइक रेट भी अचीव किया था वो इन दोनों के बराबर आप कह सकते हो तो मान सकते हो, और इसलिए इनका जो ओपनिंग कॉम्बिनेशन है David Warner के चलते यहाँ पे Sunrisers Hyderabad के बराबरी पे आठ का है और यहाँ पे अगर हम इनको 15 पॉइंट देते हैं तो Delhi Capitals को भी 15 पॉइंट ही मिलेंगे, जो मिलेंगे वो David Warner के दम पे मिलेंगे। तो दोनों का ओपनिंग कॉम्बिनेशन बराबर है, क्योंकि यहाँ पे हैरी ब्रुक अच्छे खासे अंदाज में खुलकर खेल सकते हैं, एक सेंचुरी भी आई हुई है, अभिषेक शर्मा भी हिटिंग कैपेबिलिटी रखते हैं, एक दो मैचों में परफॉर्म भी किया किया हुआ है, लेकिन यहाँ पे पृथ्वी शाह तो बिल्कुल ही परफॉर्मेंस नहीं आया इस सीजन में, पूरा पत्ता कट है। यहाँ पे David Warner अकेले कंसिस्टेंसी मेंटेन किया हुआ है और पिछले मैच में एक स्ट्राइक रेट का इशू था, तो पिछले मैच में स्ट्राइक रेट के भी इशू को सॉल्व करते हुए नजर आए और पूरा कार्यभार David Warner ने संभाला हुआ है, जिस कारण इनको 15 पॉइंट मिलते हैं। तो वहीं Sunrisers Hyderabad को हैरी ब्रुक प्लस अभिषेक शर्मा की वजह से 15 पॉइंट मिलते हुए दिख रहे हैं। दोनों की ओपनिंग कॉम्बिनेशन अगर हम बात करें तो बराबर लेवल पे आकर अटकी हुई है। तो आइए दोनों टीमों के मिडिल ऑर्डर पर नजर डाल लेते हैं। तो अगर हम Sunrisers Hyderabad की तरफ से बात करें तो Mayank Agarwal, Rahul Tripathi, Aiden Markram middle order में बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। तो यहां पे मिचेल मार्श, फिल सॉल्ट और मनीष पांडे मिडिल ऑर्डर में बल्लेबाजी करते हुए दिखेंगे। अगर इस टीम की बात करें तो जो आन बान शान है वो Aiden Markram और राहुल त्रिपाठी हैं। मयंक अग्रवाल का फॉर्म उतना अच्छा नहीं रहा है, न इनकी स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटी ही दिख रही है, न कंसिस्टेंसी दिख रही है, दोनों लैक कर रहा है और मयंक अग्रवाल ने let down किया इस टीम को। वहीं राहुल त्रिपाठी एक उदयमान खिलाड़ी, एक बेहतरीन प्रतिभा और स्ट्राइक रेट काफी अच्छे तरीके से स्पिन को अच्छा खेलते हैं और अच्छे तरीके से यहां पे मिडिल ओवर्स में अच्छे गति से रन बनाते हैं, जिस कारण ये एक एडवांटेज रहेंगे। वहीं Aiden Markram बेहतरीन खिलाड़ी, स्पिन के अच्छे खिलाड़ी हैं और अच्छा खासा प्रदर्शन देने की उम्मीद है इनकी और एक बेहतरीन प्रतिभा भी है। वहीं अगर हम बात करें इधर के मिडिल ऑर्डर की तो यहां पे मिचेल मार्श ने काफी let down किया है, कैपेबिलिटीज तो बहुत हैं लेकिन let down किया है। फिल साल्ट से अभी उम्मीदें नहीं हो पाएंगे, मिडिल ऑर्डर में स्पिन अटैक रहेगा इनके सामने तो शायद खेल पाना काफी कठिन हो। मनीष पांडे से भी आप नाउम्मीद ही रहिए, क्योंकि जो इनका अभी तक का परफॉर्मेंस आया है वो थोड़ा सा 10, 15 या 20 रन तक तो जरूर ये जाते हैं, लेकिन उसके आगे ये डिलीवर नहीं कर पाते हैं। तो मिडिल ऑर्डर काफी लैक कर रहा है डीसी का, यहां पे मात्र 10 पॉइंट मिलते हैं और इसी ने इस साल डीसी की बैटिंग को झकझोर कर रख दिया है और बुरी तरीके से नाकाम रही है डीसी की बल्लेबाजी। तो यहां पे राहुल त्रिपाठी और Aiden Markram के दम पे 16 पॉइंट जरूर Sunrisers Hyderabad को मिलते हुए दिख रहे हैं, क्योंकि यहां पे मार्करम हालांकि एक ही मैच चले हुए हैं, दो मैचेस शायद परफॉर्म किया, ये एक मैच क्लियरली याद नहीं है, और राहुल त्रिपाठी दोनों कैपेबल प्लेयर हैं और दोनों ही अच्छा खासा और सॉलिड परफॉर्मेंस देने की उम्मीद रखते हैं और मादा भी रखते हैं। तो यहां पे Sunrisers Hyderabad का मिडिल ऑर्डर भारी पड़ता हुआ दिख रहा है Delhi Capitals के मिडिल ऑर्डर पे। अब आइए देख लेते हैं दोनों का फिनिशिंग डिपार्टमेंट कि क्या कहता है, किसका पलड़ा किस पर भारी है, ये देख लेते हैं। हेनरी क्लासन यहां पे फिनिशिंग करते हुए दिखेंगे। यहां पे मार्को जैनसन, वाशिंगटन सुंदर भी उस डिपार्टमेंट में जरूर हैं, लेकिन जो पूरा जिम्मेदारी है वो रहेगा हेनरी क्लासन के ऊपर। वहीं यहां पे फिनिशिंग डिपार्टमेंट देख लें तो अक्षर पटेल के ऊपर पूरी जिम्मेदारी है, कैसा ये परफॉर्मेंस करेंगे यही निर्भर करेगा, क्योंकि ललित यादव से उतनी उम्मीदें हम नहीं रखते हैं। तो हेनरी क्लासन हो गए बेहतरीन खिलाड़ी, बेहतरीन प्रतिभा है इनके पास और जितने मैचेज में चांसेज मिले हैं उतने मैचों में परफॉर्म किया है और एक टैलेंटेड खिलाड़ी जो स्पिन को बहुत ही अच्छा खेलते हैं और लास्ट ओवर में पेसरों को अच्छे गति से हिट कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें अक्षर पटेल, तो अब David Warner के बाद जो दूसरे नंबर पे इस टीम में परफॉर्मेंस दे रहे हैं बैटिंग बल्लेबाज बैटिंग विभाग में, वो है अक्षर पटेल। बेहतरीन खेल दिखा रहे हैं और जबरदस्त इनका फॉर्म है, जबरदस्त मोजो है, काफी टच में दिख रहे हैं। तो यहां पे भी फिनिशिंग डिपार्टमेंट में दोनों ही खिलाड़ी बराबरी पे अटके हैं, क्योंकि दोनों ही एक ही प्लेयर पे डिपेंडेंट हैं और दोनों का फॉर्म शानदार है। अक्षर पटेल भी बेहतरीन फॉर्म में है, तो हेनरी क्लासन की थोड़ा सा स्ट्राइकिंग कैपेबिलिटी इनसे अक्षर पटेल से ज्यादा है, जरूर कंसिस्टेंसी थोड़ी सी कम है। तो इन दोनों को अगर मैच कर लिया जाए तो 15-15 पॉइंट लेकर यहां पे फिनिशिंग डिपार्टमेंट में एंड करते हैं, क्योंकि सिर्फ और सिर्फ एक प्लेयर पे डिपेंडेंसी है दोनों के टीमों की, जिस कारण इनके पॉइंट कटते हुए फिनिशिंग डिपार्टमेंट में नजर आ रहे हैं। तो आइए बात कर लेते हैं दोनों टीमों के स्पिन डिपार्टमेंट पे, देख लेते हैं किसका पलड़ा किस पर भारी है। तो अगर हम एसआरएच टीम के स्पिन डिपार्टमेंट को देखेंगे तो यहां मयंक मार्कंडे लीड करते हुए नजर आएंगे, वाशिंगटन सुंदर उनका साथ निभाएंगे, वहीं Aiden Markram भी एक दो ओवर लेफ्ट हैंडरों के खिलाफ गेंदबाजी कर सकते हैं। अगर हम इनका स्पिन डिपार्टमेंट उठाकर देखें तो यहां पे अक्षर पटेल, कुलदीप यादव दो प्रमुख स्पिनर होंगे, कुछ ओवर ललित यादव के भी आप बीच में देख सकते हो। तो ये दो स्पिनर यहां पे मौजूद हैं, दो मेन स्पिनर यहां पे मौजूद हैं। मयंक मार्कंडे का जो फॉर्म है वही कुलदीप यादव का भी फॉर्म है। थोड़ा सा एक्सपीरियंस वाइज कुलदीप यादव 20 पड़ते हुए दिख रहे हैं मयंक मार्कंडे के ऊपर, लेकिन मयंक मार्कंडे को कम, कम मत आकिएगा क्योंकि इनका भी फॉर्म काफी जबरदस्त रहा इस सीजन और मयंक मार्कंडे 2.0 वर्जन दिख रहे हैं, बेहतरीन प्रदर्शन कर रहे हैं और काफी इंप्रेस किया विकेट टेकिंग कैपेबिलिटी और मिडिल ओवर्स में विकेट भी लेकर जा रहे हैं। सबसे ज्यादा इंप्रेस इन्होंने सीएसके वाले मुकाबले में किया था, जहां पे बल्लेबाज इनको काफी केयरफुली खेल रहा था, वहां पे इन्होंने बल्लेबाज को बीट किया और विकेट निकाला, मतलब अपने दम पे इन्होंने विकेट निकाला था। वहीं वाशिंगटन सुंदर और अक्षर पटेल की बात कर लें तो गेंदबाजी विभाग में दोनों टीम दोनों बराबरी पे आते हैं और भारतीय टीम में भी एक दूसरे के रिप्लेसमेंट है। हालांकि अक्षर पटेल की थोड़ी सी बल्लेबाजी वाशिंगटन सुंदर से 20 पड़ती हुई दिख रही है, क्योंकि अक्षर पटेल टी ट्वेंटी के बेहतरीन बल्लेबाज हैं, जिस कारण ये इंडिया टीम में भी प्रिफर्ड होते हैं। लेकिन वाशिंगटन सुंदर और अक्षर पटेल अगर गेंदबाजी में कंपैरिजन करें तो दोनों समान रूप से एक दूसरे के साथ आते हैं। वहीं ललित यादव और Aiden Markram में यहां पे 20 पड़ते हुए दिखेंगे Aiden Markram, क्योंकि इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है और अच्छा खासा विकेट टेकिंग स्किल है। लेकिन मेन जो दो स्पिनर है, इन्हीं दो स्पिनरों को हम कंपेयर करते हैं। मयंक मार्कंडे थोड़ा सा 19 दिख रहे हैं कुलदीप यादव की वजह से, वहीं वाशिंगटन सुंदर और अक्षर पटेल बराबरी की वजह बराबरी पर दिख रहे हैं, क्योंकि कुलदीप यादव के पास इंटरनेशनल एक्सपीरियंस है, मयंक मार्कंडे के पास उतना इंटरनेशनल एक्सपीरियंस नहीं है। तो इनके स्पिन डिपार्टमेंट को 19 ही रेट करते हैं, तो इनके स्पिन डिपार्टमेंट को 20 देते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो काबिल स्पिनर मौजूद हैं, दोनों विकेट टेकिंग ऑप्शन लाकर देते हैं। यहाँ पे भी काबिल स्पिनर मौजूद है, विकेट टेकिंग ऑप्शन लाकर देते हैं, रन रेट रोक सकते हैं।
तो जिस कारण ये 19 पे ही रखते हैं और इनको 20 पे रखते हैं। दोनों ही बराबरी का स्पिन अटैक है, थोड़ा सा 19-20 का अंतर है, उतना ये मायने भी नहीं रखता है। अब आ जाते हैं पेस डिपार्टमेंट में, दोनों टीमों का कंपैरिजन देख लेते हैं, कौन किस पर भारी है ये भी देख लेते हैं। तो पेस डिपार्टमेंट में उमरान मलिक या टी नटराजन, क्योंकि टी नटराजन का उतना बेहतरीन परफॉर्मेंस नहीं आ रहा है, डेथ ओवर में काफी कॉस्टली साबित होते हुए दिख रहे हैं। भुवनेश्वर कुमार लीड करेंगे पेस अटैक का मार्को जेंसन के साथ। यहां पे आप देख सकते हो जो एक दो तीन उमरान मलिक या टी नटराजन, या फिर यहां पे उमरान मलिक को आप एज एन Impact Player भी खेलते हुए देख सकते हो अभिषेक शर्मा की जहां। तो ये चार यहाँ पे पेस अटैक भी बन सकते हैं, Bhuvneshwar Kumar, Umran Malik, T Natarajan, Marco Jansen चारों खेलते हुए दिख सकते हैं। Impact Player के रूप में अभिषेक शर्मा हर जाएंगे तो वहां पे उमरान मलिक आपको Playing 11 में खेलते हुए दिखेंगे। तो ये चार की जो चौकड़ी है, बेहतरीन गेंदबाजी है। टी नटराजन का फॉर्म जरूर एक कॉज ऑफ कंसर्न रहेगा Sunrisers Hyderabad के लिए, लेकिन उमरान मलिक अच्छे खासे फॉर्म में दिख रहे हैं। भुवनेश्वर कुमार अपना मोजो पाते हुए दिख रहे हैं। जो भुवनेश्वर कुमार विलुप्त होते जा रहे थे वो धीरे धीरे अपने रंगत में दिख रहे हैं। मार्को जेंसन के जो विकेट टेकिंग एबिलिटी है वो भी इस पेस अटैक को काफी खास बनाती है। अगर हम इधर का पेस अटैक देख लें तो ईशांत शर्मा की वापसी हुई है पिछले मैच में, मुकेश कुमार हैं, एनरिक नॉर्किया हैं, और यहाँ पे पेस अटैक में ये कुलदीप, मुकेश कुमार, ईशांत शर्मा, एनरिक नॉर्किया। जो यहाँ पे ड्रॉबैक है उसकी बात कर लेते हैं। यहाँ पे डेथ बॉलिंग ऑप्शंस बहुत ही कम है। मुकेश कुमार एक अवेलेबल ऑप्शन है एनरिक नॉर्किया के साथ साथ निभाने के लिए, लेकिन इनके अंदर भी स्किल सेट काफी कम है। आपको याद होगा कि पिछले मैच में आंद्रे रसल ने इनको तीन गेंदों पे तीन छक्के ले लिए थे, जिस कारण अब मैं मुकेश कुमार को बैक नहीं करता डेथ ओवर्स में। हालांकि शुरुआती ओवर में अच्छी खासी गेंदबाजी कर सकते हैं, विकेट ले सकते हैं मुकेश कुमार। ईशांत शर्मा काफी दिनों बाद आ रहे हैं, इनको भी आप पावर प्ले में ही ऑपरेट करते हुए देखोगे, जब गेंद में थोड़ी बहुत हरकत रहेगी उस समय ऑपरेट करेंगे और मिडिल ओवर्स तक ये अपने चार ओवर कंप्लीट करके चले जाएंगे। जो कुछ दम है वो है एनरिक नॉर्किया में, बेहतरीन गेंदबाज है, पेस से सबको स्ट्रगल करेंगे और प्लस इनके पास जो विकेट टेकिंग एबिलिटी है वो इनको खास बनाती है। डेथ में भी ये बॉलिंग कर सकते हैं। तो, तो जो डेथ बॉलिंग का समस्या है वो दिल्ली कैपिटल के साथ बना हुआ है, यही इनको पेस डिपार्टमेंट में पीछे खींचता है। हम पेस डिपार्टमेंट में 18 पॉइंट देते हैं Sunrisers Hyderabad को, क्योंकि उनका जो टी नटराजन का फॉर्म है वो कॉज ऑफ कंसर्न है, जो कि डेथ ओवर में उनको हॉल्ट कर सकता है। वहीं अगर हम बात करें इनके पेस डिपार्टमेंट की, तो यहां पे डेथ बॉलिंग पूरा इशू बना हुआ है, जिसके कारण इनको मात्र 15 पॉइंट मिलते हैं। और जो खास बॉलर है इनकी टीम में एनरिक नॉर्किया है, क्योंकि ईशांत शर्मा आए दिन कभी भी पिट सकते हैं अगर गेंद में उतनी हरकत नहीं रही, और मुकेश कुमार भी अगर शुरुआती ओवर में पिच में कोई मदद नहीं रहा तो इनको भी खूब रन पिट सकते हैं और डेथ ओवर में ये खूब कंसीड करने वाले हैं। तो 15 पॉइंट पे इनका डेथ बॉलिंग पीछे दिख रहा है Sunrisers Hyderabad के मुकाबले पेस डिपार्टमेंट में। तो आपने देख लिया Playing 11 का comparison, opener to opener, opener department दोनों का लगभग बराबरी पे एंड करता हुआ दिख रहा है। मिडिल ऑर्डर में Delhi Capitals काफी पीछे दिख रही है Sunrisers Hyderabad के मुकाबले। फिनिशिंग डिपार्टमेंट बराबर का है, वहां पे भी एक प्लेयर के ऊपर डिपेंडेंसी है, यहां पे भी एक प्लेयर के ऊपर डिपेंडेंसी है। स्पिन डिपार्टमेंट भी 19-20 का अंतर है, 20 थोड़ा सा कुलदीप यादव के एक्सपीरियंस की वजह से ये हो जा रही है। Delhi Capitals 19 ही है, Sunrisers Hyderabad तो बहुत बड़ा अंतर नहीं कहेंगे, लेकिन पेस डिपार्टमेंट में थोड़ा सा अंतर हो जा रहा है। यहां पे 15 पॉइंट ही मिलते हुए दिख रहे हैं Delhi Capitals को, क्योंकि उनके डेथ बॉलिंग में कमजोरी है, डेथ बॉलिंग एक इशू है और वहां पे अच्छे खासे रन ये कंसीड कर सकते हैं। वहीं अगर हम बात करें Sunrisers Hyderabad की तो इनका सारा बेसिस कवर्ड है पेस बॉलिंग में, चाहे पेस डिपार्टमेंट हो, चाहे शुरुआती बॉलिंग हो, चाहे मिडिल ओवर्स हो, चाहे डेथ ओवर्स की बॉलिंग हो। लेकिन थोड़ा सा जो फॉर्म है टी नटराजन का, ये कॉज ऑफ कंसर्न बना रहेगा, लेकिन हम उम्मीद करेंगे कि ये आगे भी ये अच्छा खासा प्रदर्शन डेथ बॉलिंग में देंगे कुछ आने वाले कुछ मैचों में। तो जिस कारण इनको 18 रेट किया है, इनको 15 रेट किया है पेस बॉलिंग में। तो आपने देख लिया पूरा Playing 11 का कंपैरिजन। अपना कमेंट भी बताइएगा कि आपको ऑन the paper कौन सी टीम मजबूत दिख रही है, किसका पलड़ा भारी दिख रहा है, कमेंट करके जरूर बताइएगा कमेंट सेक्शन में। तो अगर मेरे हिसाब से अगर हम बात करें ऑन the paper जो एनालिसिस किया है उसमें Sunrisers Hyderabad टीम ही भारी पड़ती हुई दिख रही है, क्योंकि ये पेस डिपार्टमेंट में भी लीड कर रहे हैं, मिडिल ऑर्डर में बहुत ज्यादा लीड कर रहे हैं, ओपनिंग डिपार्टमेंट बराबर है दोनों टीमों का, फिनिशिंग डिपार्टमेंट बराबर है, तो मतलब जो एडवांटेज है वो middle order plus pace bowling में हैदराबाद के पास एडवांटेज है। और कल का मुकाबला मैं बैक कर रहा हूं कि अपने सरजमी पे ये होम टीम कल का मुकाबला जीतने वाली है। तो आज के अपने इस रिपोर्ट में बस इतना ही। आप सभी अपना ध्यान रखें, सुरक्षित रहें, स्वस्थ रहें, मस्त रहें। जय हिंद, जय भारत।
अगर ये वीडियो आपको पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर करें और cricket से जुड़ी अन्य जानकारियों के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।